Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो के अंतर्गत हम बात करेंगे यूपी पीसीएस परीक्षा को लेकर। आज के पेपर में आपके सिलेबस को लेकर कुछ चीज़ें आई हैं। जितने लोग भी पीसीएस के लिए तैयारी कर रहे हैं, उन सभी लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही यूज़फुल हो सकती है। आइए देखते हैं पूरी न्यूज़ को। देखिए, पीसीएस मुख्य परीक्षा से वैकल्पिक विषय की अनिवार्यता समाप्त करी जाएगी। इसके बदले जो है यूपी से जुड़े हुए दो प्रश्न पत्र इसमें ऐड करे जाएँगे। नोटिफिकेशन जब आएगा तो आपको और भी डिटेल में चीज़ें पता चलेंगी। देखिए, प्रदेश कैबिनेट ने नियमों में बदलाव को मंजूरी दी है। प्रदेश सरकार ने सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा पीसीएस की मुख्य परीक्षा से वैकल्पिक विषय की अनिवार्यता को समाप्त करने संबंधी प्रस्ताव को मंजूरी दी है। इसके स्थान पर उत्तर प्रदेश से जुड़े हुए सामान्य ज्ञान के दो प्रश्न पत्र जोड़े जाएँगे। ये देखिए, यहाँ पर मेन पॉइंट है, आपको ये समझना है कि उत्तर प्रदेश से जुड़े हुए जो सामान्य ज्ञान के दो प्रश्न पत्र होंगे उसको जोड़ दिया जाएगा। जब आप लोग प्री एग्ज़ाम देते हैं तो उसमें भी आपको यूपी स्पेशल से कुछ प्रश्न देखने को मिलते हैं, लेकिन हमेशा ये देखा गया है कि अदर जगह के जो पीसीएस एग्ज़ाम होते हैं, मतलब अल, अलग स्टेट के, जैसे एमपी पीसीएस हो गया, बिहार पीसीएस है, तो वहाँ पे जो स्पेशल होता है वहाँ के स्टेट का, तो उससे प्रश्न बनते हैं। लेकिन यूपी पीसीएस की बात करें तो उसका वेटेज बहुत ज़्यादा नहीं देखने को मिलता है, जिसका लाभ अदर जितने भी स्टेट होते हैं सभी कैंडिडेट को समान रूप से ही मिलता है। लेकिन यदि यूपी के कैंडिडेट अगर एमपी पीसीएस या बिहार पीसीएस की परीक्षा देते हैं तो उनको उसके बारे में डिटेल नॉलेज लेनी पड़ती है। आइए आगे देखते हैं। सूत्रों ने बताया कि मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में संपन्न बैठक में कार्मिक विभाग के इस प्रस्ताव पर विचार हुआ। कैबिनेट ने सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा मुख्य परीक्षा व परीक्षा योजना पाठ्यक्रम में संशोधन संबंधी प्रस्ताव पास कर दिया है। इससे स्केलिंग को लेकर काफ़ी समय से चले आ रहे विवाद को ख़त्म किया जाएगा। देखिए, जो साइंस साइड के कैंडिडेट होते थे और जो आर्ट के रहते थे तो उनको नंबर कम मिलता था, तो फिर स्केलिंग जब होती थी तो जिनके नंबर अधिक रहते थे फिर उनको कम किया जाता था, इससे विवाद होते थे। इससे बचने के लिए भी इन चीज़ों को किया जा रहा है। आइए आगे देखते हैं। सम्मिलित अवर सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा पीसीएस की मुख्य परीक्षा में वैकल्पिक विषय को अनिवार्यता थी। मुख्य परीक्षा में विज्ञान विषय के अभ्यर्थियों को मानव मानवकीय विषय के अभ्यर्थियों से ज़्यादा अंक मिल जाते थे। फिर स्केलिंग के नाम पर अंक घटाए बढ़ाए जाने जाने से किसी को फ़ायदा तो किसी को नुकसान होता था। पीसीएस 2018 में स्केलिंग को लेकर काफ़ी विवाद हुआ था। तो कुल मिला के आप सभी लोगों को जानने योग्य बात सिर्फ इतनी है कि अब आप लोग को यूपी, अगर आप यूपी स्पेशल चीज़ें पढ़ते हैं तो आपको और अच्छे से पढ़ लेना है क्योंकि उसके दो प्रश्न पत्र जोड़े जाएँगे। अभी नोटिफिकेशन जब कुछ आएँगे उसमें डिटेल ऑफिशियल साइट पे आएगा तो वहाँ से भी आपको जानकारी दी जाएगी। फ़िलहाल इस न्यूज़ में सिर्फ इतना ही है। नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।